लेट प्रो यह नया पोड़क्ट यकोड़क्ड क्या है नाम से बड़ा सिंप्ल अविध और प्लड़ेट protesting अब बात ही हुट्ति कि blood purification क्यों है हम जो खाना खाते हैं तो हमारा खाना पच के हमें ताकत देता है या nutrition देता है लेकिन अगर खाना प्रॉपर नहीं पचता है तो फिर वो बिना पचा हुआ खाना हमारे शरीर में सड़ता है और जब वो सड़ता है तो उसमें बहुत सारे toxins इखटे होते हैं और वो toxins खाने से हमारे blood में पहुंच जाते हैं जैसे कि हम सब जानते हैं कि blood हमारे पूरे शरीर में हर एक cell हर एक कोशिका तक जाता है तो वो जो toxins हैं वो हमारे शरीर में हर जगे पहुंचते हैं और अलग-अलग जगे जाके वो अलग-अलग बीमारिये को बनाते हैं अब blood purify कैसे हो सबसे बड़ी बात है कि हम अपने डायशी स्ट्राम करें दूसरी बड़ी बात है कि हम जो न्यूटिशन ले उसके अंदर कम से कम 25% का 30% का एक फाइवर हो अब ब्लड डाया सिस्टम अगर हमारा कमजोर है तो उसके इस्ट्राम करने के लिए हमारे पास अल्यडी है Meri Veri सिरप लेकिन ब्लड को प्यूरिफाई कि जो अल्ली टॉक्सिक हो चुका है उसको ठीक करने के लिए हमारे पास है Red Pro सिरप Red Pro सिरप में बहुत बनी बनाई जड़ी गूर्टी हैं जो इस्टैबलिश है अल्ली ब्लड पूरिटेशन के लिए उसमें से अपसे बड़ी अच्छी जड़ी गूर्टी है वो है सरीवा दूसरी है मजिस्था मजिस्था और सरीवा को ही अगर हम यूज कर ले तो हमारा काम हो जाता है इसमें एक और बहुत बारीक बात यह है कि जो सरीवा अटरग है ब्लड चल रहा है जो इसको भी प्यूरिफाई करती है जिसकी वज़े से हमें कहीं न कहीं एंग्जायटी डिप्रेशन से भी फायदा मिलता है दूसरा मजिस्ठा को सबसे बड़ा रोल है वो है हमारे प्लड को प्यूरिफाई करना जो टॉक्सिंस निकाल के अलग करना जिसकी वज़े से lymphatic system को भी ये ठीक करता है एक तो हमारा blood का system है जिसको हम circulating system बोलते हैं blood के साथ साथ एक और system चलता है जिसको हम lymphatic system बोलते हैं जो कि छुपा हुआ system है और अगर हमारा lymphatic system और blood system दोनों साफ हो जाएं उसके अंदर कोई toxins न रहे तो हमारी body ऐस साप हो जाती है अब आप कहेंगी जी हमें तो कुछ महासे नहीं है हमें तो कोई rashes नहीं है हमें तो कोई दिक्कत नहीं है इसके मतलब मेरा blood purified है नहीं साथ आप ये समझे कि महासे और rashes या चकते तब आते हैं जब blood 60% से ज़्यादा toxic हो चुका होते है 25-30% 40% में आपको कोई symptom नजग नहीं आई है तो recommendation ये है आयरवेद में कि अगर आप इसको blood pro syrup को तीन महीने तक लेने के बाद फिर एक महीने छोड़ दीजिए फिर तीन महीने लीजिए तो आप ता जिंदगी अपने blood को purify रख सकते हैं और बहुत सारे रोहों से आपको आराम मिल सकता है इसमें एक सनाय पत्ता भी हमने यूज किया हुआ है सनाय पत्ता का मतलब है कि हम सैनलीफ सैनलीफ का major जो फायदा है वो है constipation को दूर करूँ अब constipation और blood purification का क्या संबन्द वो थोड़ा सा समझ लेते हैं एक लाइन में अगर constipation नहीं होगा तो हमारे शरीर के अंदर अनपचा हुआ खाना इखटा नहीं होगा अनपचा हुआ खाना इखटा नहीं होगा तो कोई toxins या खतरनाग chemicals हमाय बाड़ी में नहीं बने और जब खतरनाग toxins बनेंगे ही नहीं तो blood में नहीं जा पने तो हमने दोनों तरप से काम किया हमने एक तो ही toxins को blood में पहुँचने नहीं दिया यहां से रोक लिया रास्ता बंद कर दिया दूसरा जो blood में toxins बहुँच चुके हैं उनको हमने जड़ी पूटियों की मदद से उसको वहां से भी detoxify कर लिया तो हमारा blood proper purify हो जाता है simple है डोस दो चम्मत, दो सुबह, दो शाम या दिर में तीन बार भी लिया जा सकता है और हम अपने शरीर को सुद्ध कर सकते हैं और छोटि चोटी चोटी आप तीन मइने तक यूज गरेंगे इस पूरन को तो अर्थकों तभी आपको महसूस होगा कि यह इसा होता था अब नहीं होता यह यह चीज़ आरही थि पता नहीं है क्यों आरही तो यी पर पो हमें इसको यूज करना चाहिए तभी इसके रिजल्ट्स हमें रिचिवेल होंगे यह आप सब जानते कि आयर बेट में रिजल्ट्स लंबे समय के बाब दिखाए जाते हैं Thank you very much for this product Red Pro Serum Thank you